अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से हैं और वीडियोस को खूब इंजॉय कर रहे हैं। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग, अमेजिंग एंड सरप्राइजिंग होगी, क्योंकि आज की वीडियो भी video editing के कोर्स के रेलेवेंट ही है। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि वो कौन-कौन से टूल्स हैं जिनकी मदद से आप इफेक्टिव वे में video editing कर सकते हैं। तो आज के Lecture 4 है हमारी प्लेलिस्ट के हवाले से। तो अगर कुछ मेंबर्स ने मेरी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी अबाउट video editing, तो काइंडली उनको रिकमेंड करता हूँ कि वो मेरी पहले प्रीवियस वीडियोस देखें ताकि उनको मौजूदा और अपकमिंग वीडियोस का अच्छे से आइडिया हो जाए। तो वीडियो पर फर्दर मूव करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिल सके। अब हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो वीडियो पर मूव करते हुए मैं आपको बताता चलूँ, आज हम video editing के हवाले से टूल्स को डिस्कस करेंगे कि वो कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टूल्स हैं जिनकी मदद से आप अफेक्टिव वे के अंदर वीडियो को एडिट कर सकते हैं। तो ये वो टूल्स और सॉफ्टवेयर की लिस्ट है जिनकी मदद से आप अफेक्टिव वे के अंदर वीडियो को एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं जिस टूल को रिकमेंड करूँगा फॉर video editing, उस टूल का नाम है कैमटेशिया। इस टूल को रिकमेंड करने की जो बेसिक रीज़न ये है कि ये बहुत सिंपल और ईजी है। कोई भी बंदा बिगिनर लेवल पे इस टूल को ईजिली लर्न कर सकता है और यहाँ पे video editing को professional स्टार्ट कर सकता है। रिमेनिंग टूल्स कुछ कम्प्लेक्स हैं, इसलिए मैं अभी उनको रिकमेंड नहीं करूँगा। मैं अपनी नेक्स्ट वीडियोस के अंदर कैमटेशिया के ज़रिए आपको video editing करना सिखाऊंगा। जो नेक्स्ट video editing के हवाले से मोस्ट इंपॉर्टेंट टूल है उसका नाम है अडोबी आफ्टर इफेक्ट्स। ये बहुत professional टूल है, इस टूल को आप यूज़ कीजिएगा, बट बिगिनर लेवल के लिए मैं अभी इसको रिकमेंड नहीं करता। नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टूल है video editing के लिए, उस टूल का नाम है अडोबी प्रीमियर प्रो। ये भी professional video editing के लिए रिकमेंडेड है, बट beginners के लिए अभी मैं इसको रिकमेंड नहीं करता। नेक्स्ट जो video editing के हवाले से मोस्ट इंपॉर्टेंट टूल है उसका नाम है एविड मीडिया कंपोजर। नेक्स्ट जो video editing के हवाले से इंपॉर्टेंट video editing टूल है उसका नाम है फाइनल कट प्रो। ये भी बहुत इंटरेस्टिंग video editing के हवाले से टूल है। नेक्स्ट video editing के हवाले से जो टूल है उसका नाम है डाविंची रिजॉल्व। तो ये वो टूल्स की लिस्ट थी जिनके ज़रिए आप बहुत professional वे के अंदर वीडियो को एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रिकमेंड करता हूँ, अगर आप video editing के हवाले से अभी बिगिनर लेवल पे हैं तो आप कैमटेशिया को as a video editing tool के तौर पे यूज़ कीजिएगा। उसकी रीज़न ये है कि ये बहुत सिंपल एंड ईजी है, आप बहुत ईजी वे में इसको लर्न कर सकते हैं। अभी मैं आपको कैमटेशिया का इंटरफेस दिखाता हूँ, इस टूल के मेन कंपोनेंट्स के मुतल्लिक बताता हूँ, इसकी लेयर्स के मुतल्लिक बताता हूँ, इसके कंपोनेंट्स के जो मेन पार्ट्स हैं उनको एलेबोरेट करके दिखाता हूँ। तो ये कैमटेशिया का मेन डैशबोर्ड है और ये इसका आइकन है।
तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको इसके मल्टीपल कंपोनेंट्स के मतलब ब्रीफ करता हूँ कि इसके किस कंपोनेंट का क्या ऑब्जेक्टिव है, क्या बेनिफिट है, इसको किस तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं। इंशाल्लाह अपकमिंग वीडियोस के अंदर मैं इस टूल को डिटेल में आपको सिखाऊंगा। तो टॉप पे इसकी जो लेयर्स का नाम है उसको मेन्यू बार कहते हैं, जिसके अंदर फाइल ऑप्शन आता है, एडिट का ऑप्शन आता है, मॉडिफाई का ऑप्शन आता है, व्यू का ऑप्शन आता है, एक्सपोर्ट एंड हेल्प का ऑप्शन आता है। इसके जो लेफ्ट साइड पे रेड कलर का आइकन है रिकॉर्ड का, इसकी मदद से आप अपने डेस्कटॉप को रिकॉर्ड कर सकते हैं या अपने फेस को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये बड़ा इफेक्टिव ऑप्शन है। इसी ऑप्शन को मैं अपनी वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए यूज़ करता हूँ और रिसेंटली भी मैं इसी ऑप्शन को यूज़ कर रहा हूँ। तो रिकॉर्ड के बटन के नीचे लेफ्ट साइड के ऊपर ही मीडिया का ऑप्शन है। मीडिया के ऑप्शन के अंदर आप अपनी जो क्लिप्स होते हैं, वीडियो शॉर्ट्स होते हैं, एनिमेशन इफेक्ट्स होते हैं, वो आप यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे यहाँ पे मैं आपको ऐड के ज़रिए कोई क्लिप भी ऐड करके दिखा सकता हूँ। तो यहाँ से हम क्लिप ऐड करते हैं, इस इमोजी को ऐड करते हैं, तो ये वाली इमोजी हमारे यहाँ पे ऐड हो जाएगी और इस इमोजी को हम अपनी किसी भी वीडियो के क्लिप पे ऐड कर सकते हैं। यहाँ से मैं एडजस्ट करता हूँ तो देख सकते हैं हमारा ये क्लिप हमारी वीडियो में आ चुका है। अगेन अभी ये मैं यहाँ पे video editing डिटेल से सिखा नहीं रहा, जस्ट कंपोनेंट्स के मुतल्लिक ही बता रहा हूँ। इसकी अलाइनमेंट करते हैं हम सेट। मीडिया के अंदर आप इमेजेस भी ऐड कर सकते हैं, वीडियो क्लिप्स भी ऐड कर सकते हैं, ग्राफिक एसेट्स भी ऐड कर सकते हैं, म्यूजिक भी ऐड कर सकते हैं, शेप्स भी ऐड कर सकते हैं। मीडिया के ऑप्शन के बाद आप लाइब्रेरी के अंदर जा सकते हैं, जहाँ पे आपको pre defined built in icon मिलेंगे, अपनी वीडियो के इंट्रोज मिलेंगे, जो अक्सर youtube के स्टार्ट में वीडियो का इंट्रो नहीं आता, आप वो भी यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। स्मॉल कंपोनेंट्स भी मिले, मिलेंगे आपको, मोशन ग्राफिक्स भी मिलेंगे। मिसाल के तौर पे अगर आप अपनी वीडियो के अंदर नंबरिंग ऐड करना चाहते हैं 1 2 3 4 5, या कोई वीडियो क्लिप ऐड करना चाहते हैं, वो भी आपको यहाँ पे pre defined built in templates मिल जाएंगे। आपको यहाँ पे म्यूज़िक ट्रैक्स भी मिल सकते हैं, आप यहाँ से फ्री वाले म्यूज़िक भी यूज़ कर सकते हैं। बट यहाँ पे मैं रिकमेंड करता हूँ कभी भी ये म्यूज़िक यूज़ ना कीजिएगा, क्योंकि फ्यूचर में इनके ऊपर स्ट्राइक आ सकता है youtube के ऊपर, अगर आप youtube पे काम करना चाहते हैं। अगर आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे अपलोड करना चाहते हैं, जैसे फेसबुक हो गया, तो मोस्ट वेलकम, आप इन, अ, वॉइसेस को यूज़ कर सकते हैं, इन सॉन्ग्स को यूज़ कर सकते हैं। तो सेम इस तरह आप अपनी वीडियो के आउटरोज भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आप फेवरेट के टैब के अंदर अपनी इंपॉर्टेंट चीज़ों को स्टोर कर सकते हैं, जिनको आप फेवरेट करेंगे वो यहाँ पे आके सेव हो जाएंगी। नेक्स्ट अगर एनोटेशन का टैब आ गया, अगर आप अपनी वीडियो के अंदर मल्टीपल टाइप्स के विजट्स ऐड करना चाहते हैं, आइकन्स ऐड करना चाहते हैं, वो भी आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे यहाँ पे मैं टेक्स्ट ऐड करना चाहता हूँ, ये वाला, इसको क्लिक करके मैं यहाँ पे ड्रैग करूँगा तो यहाँ पे मेरा क्लिप ऐड हो जाएगा। यहाँ पे मैं अपना नेम लिख लेता हूँ, तो देख सकते हैं ये मेरा क्लिप भी ऐड हो गया। तो सेम आप इस तरह इसी का कलर भी एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ से रेड को मैं जाके करता हूँ, ग्रीन करता हूँ, पिंक करता हूँ, किसी भी टाइप का आप कलर करेंगे तो वो एडजस्ट हो जाएगा। उसके अलावा आप एरोज़ भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप अपने स्मॉल शेप्स ऐड करना चाहते हैं, सर्कल हो गया, ट्राइंगल हो गया, हार्ट हो गया, मल्टीपल टाइप की शेप्स भी आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। अगर आप अपनी वीडियो के अंदर ब्लर इफेक्ट्स ऐड करना चाहते हैं, वो भी आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। मैं आपको एक इफेक्ट ऐड करके दिखाता हूँ।
तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ब्लर इफेक्ट भी अप्लाई कर दिया। अगर हाईलाइट करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। आप मल्टीपल टाइप्स की एनिमेटेड शेप्स भी ऐड कर सकते हैं। कीबोर्ड की शॉर्टकट कीज़ ऐड करना चाहते हैं वो भी ऐड कर सकते हैं। एनोटेशन के बाद अगर आप अपनी वीडियो के अंदर ट्रांजिशन अप्लाई करना चाहते हैं, एनिमेटेड इफेक्ट्स अप्लाई करना चाहते हैं, वो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से जिस टाइप की एनिमेशन आप अप्लाई करेंगे वो यहाँ पे अप्लाई हो जाएगी। तो यहाँ पे जस्ट मैं ब्लाइंड्स के इफेक्ट ऐड करके आपको दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे अप्लाई किया और इस वीडियो को प्ले करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप मल्टीपल टाइप की ट्रांजिशन भी अप्लाई कर सकते हैं। इंशाल्लाह अपकमिंग वीडियोस के अंदर मैं आपको इनके मुतालिक डिटेल से गाइड करूँगा। तो नेक्स्ट आप अपनी वीडियो के अंदर बिहेवियर्स भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं किसी स्पेसिफिक पोर्शन के ऊपर एनिमेशन अप्लाई करनी है तो आप बिहेवियर्स के ज़रिए ऐड कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं पॉपअप का एनिमेशन इफेक्ट अप्लाई करता हूँ इस टेक्स्ट के ऊपर और इसको प्ले करके दिखाता हूँ मैं आपको। प्ले करते हैं वीडियो को तो देख सकते हैं उस जो sheharyar का टेक्स्ट है उसके ऊपर एनिमेशन इफेक्ट अप्लाई हो चुके हैं बिहेवियर्स के ज़रिए। अगर आप चाहते हैं कि एनिमेशन इफेक्ट अप्लाई करना चाहते हैं तो अपने स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट के ऊपर एनिमेटेड इफेक्ट भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि अपनी वीडियो के अंदर कर्सर इफेक्ट अप्लाई करना चाहते हैं तो वो यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं कर्सर इफेक्ट भी। तो ये तो था इसका लेफ्ट साइड पे मेन्यू बार जिसके अंदर मल्टीपल सब मेन्यूज़ भी थे। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं इसकी लेयर्स के मुतल्लिक। तो इसके बॉटम पे लेयर्स है मल्टीपल। अफेक्टिव वे में अगर आप video editing करना चाहते हैं तो हमेशा लेयर्स के अंदर काम करें। लेयर्स के अंदर काम करने से ये आसानी होगी कि आप लेयर के ऊपर लेयर ऐड करके किसी स्पेसिफिक किसी स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट को हाइड भी कर सकते हैं, रिमूव भी कर सकते हैं, उस स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट पे एनिमेशन भी अप्लाई कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर मैं चाहता हूँ कि इस ऑब्जेक्ट को जस्ट रिमूव करना है तो मैं इसको जस्ट डिलीट के बटन से रिमूव कर सकता हूँ। कंट्रोल डी से मैं दोबारा ले आता हूँ। तो लेयर्स में काम करने का ये फ़ायदा होता है कि आप किसी स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट को मैनेज ईजिली कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम इसको भी डिटेल से देखेंगे कि लेयर्स के ज़रिए आप किस तरीके से ये चीज़ों को यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो किसी भी ऑब्जेक्ट के हवाले से प्रॉपर्टीज़ का एक टैब होता है राइट साइड पे, आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ का टैब है। किसी भी ऑब्जेक्ट को आप सिलेक्ट करें और टॉप पे उसकी प्रॉपर्टीज़ को आप यूज़ कर सकें। मिसाल के तौर पे ये एक ऑब्जेक्ट है, इसकी प्रॉपर्टीज़ को आप यूज़ करके इसका साइज़ भी एडजस्ट कर सकते हैं, इसकी ओपेसिटी मतलब विजिबिलिटी भी इसकी इंक्रीज़ या रिड्यूस कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे ये ऑब्जेक्ट थी, इमोजी थी, इसको मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ से इसकी प्रॉपर्टीज़ में आके इसकी ओपेसिटी में कर दी रिड्यूस, तो देख सकते हैं वो ऑब्जेक्ट गायब हो गया है या गायब होने लग गया है। तो इस तरीके से आप उसकी ओपेसिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। साइज़ ज़्यादा कम ज़्यादा करना है तो उसके आप स्केल के ज़रिए साइज़ भी एडजस्ट कर सकते हैं, पोजीशनिंग भी आप चेंज कर सकते हैं, विड्थ और हाइट भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये तो था उसकी प्रॉपर्टीज़ के रिलेटेड। तो प्रॉपर्टीज़ के टैब के बाद जो नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, आप अपनी वीडियो का क्लिप को क्रॉप भी कर सकते हैं। अगर आपने किसी स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट को क्रॉप करना है तो आपने जस्ट उस लेयर पे जाके उस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है और यहाँ से क्रॉप को सिलेक्ट करके उसको क्रॉप कर लेना है। जितना भी ऑब्जेक्ट करना है क्रॉप आप कर सकते हैं। तो इसको मैं कंट्रोल जी करके रिवर्स कर रहा हूँ। तो अगर आप अपने जो video editing का डैशबोर्ड है उसका साइज़ कम ज़्यादा करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। अगेन यहाँ से मैं ट्वेंटी फाइव ही करता हूँ या फिट करता हूँ तो वो मेरा एडजस्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपनी video editing का जो डैशबोर्ड है उसका साइज़ भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये वो टूल था video editing के बारे से जो most important, simple and easy है। आप इस टूल को ईजीली सिंपल वे में लर्न कर सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं। इसके जो मेन कंपोनेंट्स थे मैंने उनके मुताबिक आपको गाइड कर दिया है। इंशाल्लाह अपनी अपकमिंग वीडियोस के अंदर इन टूल्स को, इन कंपोनेंट्स को हम डिटेल में लर्न करेंगे। इसका एक ही कंपोनेंट बाकी रहता है कि वीडियो को आप एक्सपोर्ट कैसे करना है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। आपने एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है, यहाँ से लोकल फाइल को क्लिक करना है और नेक्स्ट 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 क्लिक करते रहना है। नेक्स्ट आपने इसका फाइल का नाम एडजस्ट करना है और इसको फिनिश कर देना। विद इन फ्यू सेकंड्स के अंदर या फ्यू मिनट्स के अंदर आपकी वीडियो रेंडर हो जाएगी और वो वी एल सी फॉर्मेट के अंदर आप एम पी फोर फॉर्मेट के अंदर आपको मिल जाएगी। तो आप देख सकते हैं हमारी वीडियो रेंडर होकर जनरेट हो चुकी है। अब हम इसको प्ले करते हैं और इसको इंजॉय करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से काफ़ी वैल्यूएबल कंटेंट लर्न करने को मिला है। तो काइंडली इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि मेरी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिल सके। तो इंशाल्लाह अपनी नेक्स्ट वीडियोस के अंदर हम इस टूल को, कैमटासिया को डिटेल में लर्न करेंगे। अभी तो जस्ट हमने इसका डेमो लिया है, इसके मेन कंपोनेंट्स को अंडरस्टैंड किया है। नेक्स्ट हम इंशाल्लाह इसको प्रैक्टिकल करके देखेंगे, इसके एक एक कंपोनेंट्स को एक्सप्लोर करेंगे। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरी प्रीवियस वीडियोस को भी देखिएगा अबाउट video editing और नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।